सेक्योरिटी मार्केट में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन हैं इससे संबंधित सभी दस्तावेजों डॉक्यूमेंट्स को निवेश करने से पहले ध्यान से पढ़े। यहां पर थोड़ा प्रॉकिंग आ सकती है तो ब्रेक आउट खुले भाग जाए यहां फिर दिप मिले लेकिन 24,000 स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन है बैंक निफ्टी क्या लगता है यहां पर खुला नीचे आए उपर गया लेकिन तो जो रेसिस्जंस है वह है 52,700 इसको पार करना ज़रूरी है अगर इसमें strength आती है 52,700 पार कर लेता है तो फिर निफ्टी में तेजी आ सकती है अगर बैंक इफ्टी में थोड़ी अगर नहीं पार करता तो पॉसी में थोड़ा dip मिलेगा तो उसका impact निफ्टी पर आएगा तो थोड़ा crucial है बैंक इफ्टी निफ्टी का सा नहीं दे रहा है, वो साथ जरूरी है, हमको points क्या रखने है, ध्यान है, हमको bank nifty में 52,700 points ध्यान देना है, इसके उपर ठीक है, इसके वो थोड़ी possible selling आ सकती है, लेकिन अगर gap down खुलता है, तो लगता है 52,000 के आसपास strong support zone है, यहाँ पर buying आ सकती है, अगर gap down खुलता है, तो n 50 का, 24,000 के आसपास खुलता है gap down, तो शायद buying मिल सकती है, largely जो trend है, वो still interact up है, compromise नहीं किया, mark कीजे points और trade कीजे points क्योंकि बाव बद्वान है,